सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज एक न्यूज़ आई है, RBI ne Bajaj Finance के जो ई कॉमर्स और insta emi card होते हैं, जहाँ पर वो पर्सनल लोन देता है और एक नो कॉस्ट ईएमआई का ऑफ़र देता है, कार्ड बना कर देता है ऑनलाइन, उसको इमीडिएट इफ़ेक्ट से बंद कर दिया है जब तक कि वो क्लैरिफिकेशन नहीं दे देते हैं या अपने, अ, जो भी गाइडलाइन RBI की वो फॉलो नहीं कर रहे हैं, वो सही नहीं करते और RBI सेटिस्फैक्ट्री फील नहीं करता, तब तक के लिए उसे BAN कर दिया गया है। अब इसका क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है और क्यों इसे BAN किया गया है, हम समझते हैं। पहला तो ये कि, अ, लास्ट ईयर अगस्त में RBI ने डिजिटल लेंडिंग के लिए गाइडलाइन इशू किया था, जिसके अंदर एक, अ, जो भी कंपनी डिजिटली लोन दे रही है उसे की फैक्ट स्टेटमेंट अपने बोरोवर्स को देना ज़रूरी था। अब जानते हैं कि ये की फैक्ट स्टेटमेंट क्या होता है। ये की फैक्ट स्टेटमेंट, अ, जो है उसके अंदर, अ, अ, सारी डिटेल्स होती हैं लोन की, लोन के बारे में, और इसी के अंदर एक एनुलाइज्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है। सबसे मेन जो मुद्दा है वो इसी का है कि एनुलाइज्ड रेट ऑफ रिटर्न जो है, rate of interest, sorry, annualise rate of interest जो है वो बहुत ज़्यादा होता है जो बताया जाता है आपको। मान लीजिए आपको बताया जा रहा है कि हम आपको 15% के रेट से, अ, ऑफ़र कर रहे हैं, अ, लोन या जो भी है, इसके अंदर क्रेडिट फैसिलिटीज़ ऑनलाइन जो दे रहे हैं, लेकिन वो एक्चुअल में कितना चला जाता है, 25%, 30%, है ना। तो वो annualise rate of interest calculate करते हैं ना तब, तो ये इन लोगों को इस की फैक्ट स्टेटमेंट के अंदर देना अनिवार्य था, जो ये दे नहीं रहे थे। अब कंपनी का कहना है कि वो ऑलरेडी इशू कर रहे हैं, लेकिन आप जो ऑलरेडी इशू करना बोल रहे हैं उसके अंदर RBI की जो गाइडलाइन है प्रॉपरली उसे आप, अ, सेटिस्फाई नहीं कर रहे हो। तो डिटेल्ड रिव्यू जो किया उसका, उसके बाद इन्हें पता चला है कि वहाँ पर करेक्टिव एक्शंस लेना अब इनके लिए ज़रूरी हो गया है RBI के सेटिस्फेक्शन के लिए। तो RBI ने तब तक के लिए इसे BAN कर दिया है। तो ये, अ, अब इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है, देखिए, अ, मैनेजमेंट का तो कहना है कि ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आएगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये NBFC Bajaj Finserv 29% year on year की ग्रोथ ले रही थी, जो काफ़ी ज़्यादा है, अ, क्योंकि, अ, कंपाउंडिंग के हिसाब से ईयर ऑन ईयर ग्रोथ जो ले रहे हैं वो 29% बहुत होता है, और अब इस पर हिट पड़ा है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक डिक्लाइन हमें देखने के लिए मिल सकता है। बहुत बड़ा तो नहीं, ठीक ठाक सा डिक्लाइन हमें देखने के लिए इस शेयर में मिल सकता है आगे आने वाले समय में। तो आज के लिए इतना ही। आपने अगर ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।